तो बच्चों मेरे पास बहुत सारे questions आ रहे थे आपके कि मैं जो BHU है वो अपना मौपप राउंड actual में शुरू कब करेगा registration जो होगा वो कब इनका शुरू होगा और नए बच्चे किया यहां पर participate कर सकते हैं इसके बारे में हम थोड़ी सी जो आपकी confusion है उसको हम फिर से clear करेंगे तो जैसा कि आपको यह पता है कि जो एक article आया हुआ था उसमें यह लिखा हुआ था कि अभी इसके अंदर 1200 seats अभी vacant है 1200 seats पे अब जो होगा वो spot round होगा मतलब mop up round होगा तो वो spot round में अब आप confused हो कि कितनी तक की बच्चों को लिया जाएगा किन किन को लिया जाएगा और किसको नहीं लिया जाएगा पहली बात हम बताना चाहा रहे हैं जिनको नहीं लिया जाएगा वो बच्चे ऐसे हैं जिनका यहां पर admission हो चुका है वो तो obvious है दूसरे बच्चे वो जैसे कि अगर आप यह सोच रहे हो कि मैम हमें यह मिला है हम इसको cancel करा के हम spot round में फिर से participate करेंगे तो यह नहीं हो सकता है आपका दूसरे वो जो बच्चे यहां पे जिनको seat दी गई थी बट वो seat accept नहीं किये थे उनको भी यहां पे spot round में बिल्कुल भी chance नहीं मिलेगा किनको किनको chance मिलेगा जिन बच्चों ने यहां पे participate करना था लेकिन नहीं कर पाये वो यहां पे registration कर सकते हैं उनका जो portal होगा अभी हम आपको बता देंगे कि कब open हो जाएगा दूसरी बात ये कि वो बच्चे जिन्हों ने यहां पे registration किया तो था लेकिन उनको ना first, second, third, fourth, fifth में कोई भी chance नहीं मिला है कोई भी seat नहीं मिली है तो उनको भी preference दिया जाएगा आगे आने वाले इस spot round में तो यह बच्चे हैं जो यहां पे form fill कर सकते हैं registration कर सकते हैं registration के link जो है वो activate कब होगी उसके लिए हम यहां पे बात करेंगे तो देखो यहां पे जैसा मैंने बोला था कि इनका आभी प्रोसेजर चल रहा है और जैसा का आप मैंने बताया था कि GDPI round 2 इनका शुरू हो चुका था वो process इनका 29 तक का या 28 से 29 तक का complete मतलब आज से कल तक का complete हो जाएगा इनका जो spot round है यह 29 के बाद आने का chance है मतलब 30 से 31 के बीच में आने का chance हो सकता है मतलब इनका registration portal 30 से 31 के बीच में open होने का chance हो सकता है तो जो बच्चे यहाँ पे अपना fees वगेरा अभी submit नहीं किये GDPI में जिनका नाम आया है वो अपना प्रोसेजर complete कर दें जिनका 5th round में हुआ है वो सारा complete कर दें अगर उधर भी vacant seat बचती है चाहे वो GDPI round हो और चाहे वो यहां 5th round हो जो उधर seat बचेंगी वो भी seat मिल करके यहाँ पे 1200 में चली जाएंगी और वो बच्चों को भी यहाँ include कर लिया जाएगा वो seats भी इदर include हो जाएगी तो उन seat के लिए भी आप registration आराम से कर सकते हैं इनका प्रोसेजर 29 तक हो जाएगा तो 30 से 31 के बीश में यहाँ पे प्रोसेजर spot round mop up round का शुरू होने का chance बन सकता है ठीक है यही actual में चीज़े हैं यही हो भी सकता है ओकी तो mop up round के लिए आप registration करिएगा जब भी कोई ऐसा notification आएगा मैं आपको तुरंथ के तुरंथ बता दूँगी आप चैनल को subscribe कर लिजेगा जिसे की हर एक notification आपको time to time मिलता रहे जो बच्चे यहाँ पे participate कर चुके हैं वो बच्चे registration करना उनको ज़रूरी नहीं है उनको कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो registration कर चुके हैं अगर उनको कोई seat नहीं मिली है बस वो wait करें सिर्फ उनको wait करना है और कुछ नहीं करना है प्लस एक बच्चे की यह query आ रही थी कि मैं हमारे में लिख के आ रहा है अगर बच्चों ने अपग्रेड यहां पर किया हुआ है और वो बच्चे इस चीज़ को लेके कंफ्यूज है कि मैं अब हमारा आगे क्या होगा तो उनका यहां पर fees 29 तक का आपका सारा सब कुछ हो जाएगा अपग्रेड करके आ जाएगा अगर इन केस इधर अभी 29 तक नहीं आया तो आपका इस पॉट राउंड में अपग्रेडेशन वाला प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और उसमें आपको यहां पे फीस सम्मिट करनी पड़ेगी तो यह अपग्रेड वाले बच्चे भी बिल्कुल परिशान ना हो उनके लिए यही नोटिफिकेशन इसी वज़े से निकाल दिया गया है कि आपका यहां पे बिफोर स्पॉट राउंड चांस है अपग्रेड वा जहां भी एड होना है वहां एड हो सकते हैं वाटसेप पे चैनल है वाटसेप पे थोड़ा सा इजी हो जाता है नूटिस प्रोवाइड करना तो वहां पे आप एक बर जाना चाहते हो ज्वाइन करना चाहते हो तो वहां पे भी ज्वाइन कर सकते हो टेलिग्राम पे भी ज् इंस्टाग्राम पे भी कर सकते हो प्लस आप कॉमेंट बॉक्स में भी कॉमेंट कर सकते हो थांक यू सो मच बच्चो